Our next topic is people living on top of the world. Now was the time to climb higher. अब टाइम था और भी हायर क्लाइंब करने का। Lonar had a tough time zigzagging along narrow rocky mountains road. और हायर हायर जैसे हायर जाते हैं तो जो माउंटेन्स रोड होते हैं वो जिगजैग वे में होते हैं और बहुत ही नैरो होते हैं। मीन्स पतली सी जिगजैग वाली गलियाँ होती है जो रॉकी माउंटेन्स रोड्स होते हैं ना वहाँ पे। At many places there were no roads at all, और कहीं कहीं पे तो रोड्स ही नहीं होते हैं, सिर्फ मिट्टी मिट्टी होती है। I was moving towards the rocky plains of Changtang. और ये कहाँ पे मूव कर रहे थे ये लोग? चंगतांग की जो रॉकी प्लेन्स थे उस तरफ जा रहे थे। This place is at a height of almost 5000 metres. और जो ये जगह है वो 5000 मीटर की हाइट पे है। It is so high that it is difficult to breathe normally. वो इतनी हाई है कि उस जगह पे नॉर्मली ब्रीदिंग भी करना बहुत ही डिफिकल्ट है। I had a headache and felt weak. जैसे मैं वहाँ पे गया तो मुझे बहुत ही हेडेक हो रहा था, सिर में दर्द हो रहा था और मैं मुझे बहुत कमजोरी जैसा फील हो रहा था। Then I slowly got used to breathing in such air. फिर धीरे धीरे मुझे थोड़ी सी आदत हो गई कि उस हवा में ब्रीदिंग करने की हैबिट हो गई। For many days we kept wandering in this area with not a single human being in sight. और बहुत दिन तक मैं और मेरी मोटरसाइकिल वहाँ पे उस एरिया में घूम रहे थे और वहाँ पे आसपास एक भी लोग नहीं थे, ना पेट्रोल पंप्स थे, ना मैकेनिक्स थे, सिर्फ ब्लू स्काई थे और ब्यूटीफुल लेक्स थे आसपास में, बहुत अच्छे अच्छे ब्यूटीफुल लेक्स थे। Many days and nights passed, बहुत सारे दिन और रात पास हो गई। लूनार और मैं वहाँ पे मूव करते रहे। सडनली एक मॉर्निंग को मैंने क्या देखा, मस्त फ्लैट ग्रासी लैंड देखा जहाँ पे बहुत सारे शिप और गोट्स ग्रेस कर रही थी। मतलब ग्रासी लैंड पे शिप और गोट्स वहाँ पे ग्रास खा रही थी। Far in the distance I saw some tents, और थोड़ा सा दूर डिस्टेंस पे मुझे कुछ टेंट भी दिखे। I wondered who lived there and what they were doing in this far, far out place. और मैंने ऐसा सोचा कि वहाँ पे कौन रहता होगा इतनी दूर, इतनी दूर वाली प्लेसेस में, ऐसी जगह में कौन रहता होगा।